Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम कर रहे थे क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर इलेवन वीनिर्माण उद्योग, जिसमें हम पार्ट वन कर चुके हैं। ट्वेंटी एट क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं और ट्वेंटी नाइन जो था स्लाइड वो आपकी थी एक टेबल जिसके बारे में हम देख चुके हैं। तो थर्टी नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करें, चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। किस प्राचीन भारतीय ग्रंथ में सूती वस्त्र उद्योग का वर्णन मिलता है? किस प्राचीन भारतीय धार्मिक ग्रंथ में सूती वस्त्र उद्योग का वर्णन मिलता है? तो हमारा जो भारत में जो वेद हैं उनके अंदर सूती वस्त्र उद्योग का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक रोजगार परक उद्योग कौन सा है? भारत में सर्वाधिक रोजगार कौन सा उद्योग दे रहा है? तो वो आपका सूती वस्त्र उद्योग है। इसके अंदर करीबन 40 लाख लोगों को प्रत्यक्ष रोजगार मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व में भारत को सूती वस्त्र उद्योग में कौन सा स्थान प्राप्त है? विश्व में भारत को सूती वस्त्र उद्योग में कौन सा स्थान प्राप्त है? तो विश्व में जो डायरेक्ट है वो द्वितीय स्थान प्राप्त है और इसमें जो सबसे टॉप पे है वो चीन है। सबसे ज्यादा सूती वस्त्र उद्योग कहाँ है? आपके चीन में है और द्वितीय नंबर पे भारत का नाम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का आधुनिक स्वरूप का प्रथम सूती वस्त्र कारखाना कहाँ खोला गया? भारत का जो आधुनिक स्वरूप का प्रथम सूती वस्त्र कारखाना है वो कहाँ खोला गया? यह आपका 1818 में कलकत्ता के फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया था और ये असफल भी रहा था, इसमें उत्पादन नहीं हो पाया था किन कारणों से। तो इस वजह से ये आधुनिक भारत का प्रथम सूती वस्त्र कारखाना है, लेकिन जब सफल कारखाने की बात की जाती है तो इसका आंसर, ये आंसर नहीं दिया जाता, बल्कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का प्रथम सफल सूती वस्त्र कारखाना या फिर प्रथम भारतीय सूती वस्त्र मिल किसके द्वारा स्थापित की गई? तो ये जो सूती वस्त्र मिल थी ये अठारह सौ चौवन में मुंबई में कवासजी डाबर द्वारा स्टार्ट की गई थी और 1856 में इसमें उत्पादन स्टार्ट हुआ था, प्रोडक्शन इसमें 1856 में स्टार्ट हुआ था और ये भारत की प्रथम सफल मिल कही जा सकती है, प्रथम सफल सूती वस्त्र कारखाना कहा जाता है। ठीक है, जो अठारह सौ चौवन में मुंबई में कवासजी डाबर के द्वारा खोला गया था। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वर्तमान में सूती वस्त्र उद्योग कितने लोगों को प्रत्यक्ष रोजगार प्रदान करता है? मैंने अभी बात की थी कि भारत में जो वर्तमान में सूती वस्त्र उद्योग है वो कितने लोगों को प्रत्यक्ष रोजगार प्रदान करता है। ये 40 लाख लोगों को लगभग प्रत्यक्ष रोजगार प्रदान करता है। प्रत्यक्ष मतलब डायरेक्टली उसमें इन्वॉल्व है, इसकी वजह से और भी बहुत सारे अलग-अलग प्रकार के रोजगार पनपते हैं जिनको अप्रत्यक्ष रोजगार कहा जाता है, वो बहुत ज्यादा मात्रा में होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी में कितने प्रतिशत का योगदान सूती वस्त्र उद्योग का है? भारत के सकल घरेलू उत्पाद में कितने प्रतिशत का योगदान सूती वस्त्र उद्योग का है? तो कितना है? ये आपका चौदह प्रतिशत, जो कि काफी ज्यादा है। सकल घरेलू उत्पाद का जो चौदह प्रतिशत है वो केवल सूती वस्त्र उद्योग के द्वारा प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूती वस्त्र उद्योग में प्रथम राज्य कौन सा है? सूती वस्त्र उद्योग में प्रथम राज्य कौन सा है? मतलब सबसे ज्यादा जो प्रोडक्शन होता है हमारे देश में वो किस राज्य में होता है? तो वो आपका महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र में 112 मिले हैं, मुख्य तौर पे मुंबई, सोलापुर, अकोला, अमरावती, वर्धा, सतारा, कोल्हापुर, सांगली, जलगांव और नागपुर में इसकी मिलें हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूती वस्त्र की राजधानी किसे कहा जाता है? That's a very important question. सूती वस्त्र की राजधानी किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? मुंबई को कहा जाता है और इस मुंबई के अकेले के अंदर चौवन मिले हैं, 54 मिलें यहाँ पर स्थापित हैं। सूती वस्त्र की राजधानी किसे कहा जाता है? मुंबई को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महाराष्ट्र में सूती वस्त्र उद्योग के विकसित होने का क्या कारण है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, महाराष्ट्र की बात करें या फिर किसी भी स्टेट की बात करें तो सूती वस्त्र उद्योग कहाँ पनपेगा? जहाँ पे कपास होगी, जहाँ पे काली मिट्टी पाई जाएगी, जहाँ की जो जलवायु हो वो नम हो, ऐसे स्थानों पे, या फिर यहाँ के प्रोडक्शन को इम्पोर्ट करने के लिए प्रॉपर हमारे पास ट्रांसपोर्टेशन हो, तो वहाँ पर ही इस टाइप के उद्योग पनपते हैं। तो सूती वस्त्र उद्योग महाराष्ट्र में विकसित होने का एक कारण क्या है? काली मिट्टी होना, जिसकी वजह से कपास होती है और कपास एक कच्चे माल के तौर पर सूती वस्त्र उद्योगों में उपयोग की जाती है, इस वजह से इसका यहाँ पर अपना लाजमी है। दूसरा है समुद्र की नम जलवायु का होना, ये भी इसके लिए बहुत आवश्यक है। और तीसरा है बंदरगाह का सामीप्य, यानी पास में ही बंदरगाह होना भी इसका एक मूल कारण है। तो ये सभी कारण क्या है? सूती वस्त्र उद्योग के विकसित होने के मूल कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश का कितना प्रतिशत सूती वस्त्र उद्योग उत्पादन अकेले महाराष्ट्र द्वारा होता है? देश में जो टोटल प्रोडक्शन होता है सूती वस्त्र का, उसमें सबसे ज्यादा जो महाराष्ट्र आपको पता है प्रथम स्तर पे आता है, तो महाराष्ट्र द्वारा कितना प्रतिशत योगदान दिया जाता है प्रोडक्शन में? तो ये 39% यानी उनतालीस प्रतिशत जो सूती वस्त्र अकेला महाराष्ट्र के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सूती वस्त्र उद्योग का दूसरा सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में किया जाता है? भारत में सूती वस्त्र उद्योग का दूसरा सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में किया जाता है? तो वो आपका गुजरात है, जिसमें 135 मिलें हैं, जिसमें 135 मिले हैं। यहाँ पे अहमदाबाद, सूरत, बड़ौदा, भावनगर, पोरबंदर, राजकोट और भरूच, ये वो क्षेत्र हैं जहाँ पर सबसे ज्यादा मिलें वस्त्र की देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूर्व का बॉस्टन किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में कई बार आ चुका है, इस चीज को ध्यान रखिएगा। इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पूर्व का बॉस्टन किसे कहा जाता है? तो पूर्व का बॉस्टन आपके अहमदाबाद को कहा जाता है, जो कि गुजरात में है और इसके अकेले के अंदर 67 मिले हैं। ठीक है, आपको जब वस्त्रों की राजधानी या सूती वस्त्र की राजधानी की बात करी थी हमने, तो हमने पता है मुंबई के बारे में बात की, लेकिन पूर्व का बॉस्टन जो अहमदाबाद कहा जाता है उसमें 67 मिले हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुजरात में सूती वस्त्र उत्पादन का विकसित होने का क्या कारण है? गुजरात में सूती वस्त्र उत्पादन विकसित होने का क्या कारण है? देखिए, आपने इस चीज को नोट किया कि जहां कपास ज्यादा उत्पादित हो रही है वहां पर ही सूती वस्त्र उद्योग हैं वो पनपते हैं। तो आप महाराष्ट्र के बाद गुजरात ही एक ऐसा शहर है जहाँ, सॉरी स्टेट है जहाँ पर बहुत ज़्यादा कपास उत्पादित होती है, तो ये भी एक मूल कारण है। तो सबसे मूल कारण तो यही है। देखिए इसका आंसर क्या है, सस्ते श्रमिक होना, कपास की उपलब्धता और कांडला बंदरगाह की निकटता, ये तीन इसके मूल कारण हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गुजरात में भारत का कितना प्रतिशत सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है? गुजरात में जो प्रोडक्शन होता है भारत का टोटल प्रोडक्शन का कितना परसेंट है? तो कितना परसेंट है? 35%। ठीक है, गुजरात में 35% सूती वस्त्र का अकेले गुजरात में प्रोडक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दक्षिण भारत का सबसे बड़ा सूती वस्त्र उत्पादक राज्य कौन सा है? दक्षिण भारत का सबसे बड़ा सूती वस्त्र उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कौन सा है? आपका तमिलनाडु है, जिसमें 205 मिले हैं। इस चीज से आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि भाई यहाँ पर तो 205 मिले हैं, गुजरात में उससे कम थी और उसके महाराष्ट्र में तो उससे भी कम थी, फिर वो प्रथम द्वितीय स्थान पे कैसे आए? तो उसका एक कारण है कि मीलें बड़ा होने का अभिप्राय ये नहीं कि उसमें प्रोडक्शन भी ज़्यादा बड़ा हो रहा है, मीलों की संख्या ज़्यादा होने से ये इसका अभिप्राय ये बिल्कुल नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि छोटी-छोटी मीलें हों। ठीक है, तो इस वजह से संख्या जरूर ज़्यादा है, लेकिन प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा टॉप पे महाराष्ट्र में होता है, दूसरे नंबर पे आपका जो है गुजरात में होता है और तीसरे नंबर पे तमिलनाडु आता है। तो तमिलनाडु में दक्षिण भारत का जो सबसे बड़ा सूती वस्त्र उत्पादक है वो तमिलनाडु है, जिसमें 205 मिले हैं। मुख्य तौर पे जो मिले हैं वो कोयम्बटूर, मदुरई, चेन्नई, पेराम्बूर, तिरुचिरापल्ली और रामनाथपुरम में देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तमिलनाडु में भारत का कितना प्रतिशत सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है? तमिलनाडु में भारत का कितना प्रतिशत सूती वस्त्र का उत्पादन किया जाता है? तो कितना किया जाता है? छह प्रतिशत। मात्र छह प्रतिशत जो योगदान है टोटल भारत के जो टोटल सूती वस्त्र उत्पादन है उसका छह प्रतिशत अकेले तमिलनाडु में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु में सर्वाधिक मिलें कहाँ स्थित हैं? तमिलनाडु में सर्वाधिक मिलें कोयम्बटूर के अंदर स्थित हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, तमिलनाडु में सूती वस्त्र उत्पादन का विकसित होने का क्या कारण है? देखिए, सामान्य वही कारण होते हैं हर चीज जगह के, और इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है नम जलवायु और चेन्नई बंदरगाह, यानी आपके पास ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, दूसरा नम जलवायु है, दूसरा कपास की उपलब्धता भी निकट है, तो इस वजह से नम जलवायु और चेन्नई बंदरगाह इसके मुख्य कारण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मध्य प्रदेश में सूती वस्त्र उद्योग की कितनी मिलें स्थापित हैं? मध्य प्रदेश में सूती वस्त्र उद्योग की कितनी मिलें स्थापित हैं? तो ये आपकी 36 मिलें हैं। देश के उत्पादन का 5% मध्य प्रदेश में होता है और इसमें मुख्य तौर पे इंदौर, ग्वालियर, उज्जैन, देवास, जबलपुर और रतलाम ये सामान्य तौर पे मुख्य क्षेत्र हैं जहाँ पर मिलें स्थापित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पश्चिम बंगाल में कितनी सूती वस्त्र उद्योग की मिलें हैं? पश्चिम बंगाल में कितनी सूती वस्त्र उद्योग की मिलें हैं? तो ये आपकी 45 मिलें हैं। सर्वाधिक जो है वो हुगली नदी क्षेत्रों में कलकत्ता, हुगली, हावड़ा, परगना में विकास हुआ है इसका, और उसके कारण क्या है? सस्ते श्रमिक, कोलकाता बंदरगाह इसकी निकटता, ये ही इसके मूल कारण है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में किस प्रकार का कपड़ा बनाया जाता है? राजस्थान में किस प्रकार का, देखिए राजस्थान से संबंधित अगर कोई भी पॉइंट आता है तो उस चीज को याद रखिएगा, क्योंकि हम जब राजस्थान से संबंधित किसी भी पेपर को देते हैं तो राजस्थान से कंसर्निंग क्वेश्चन किए जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए राजस्थान में किस प्रकार का कपड़ा बनता है। तो हमारे यहाँ पर सूटिंग और शर्टिंग का कपड़ा बनता है। भारत का जो टोटल प्रोडक्शन है सूती वस्त्र का, उसमें 4% योगदान वो अकेले राजस्थान के द्वारा दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सूती वस्त्र उद्योग का विकसित होने का क्या कारण है? राजस्थान में सूती वस्त्र उद्योग का विकसित होने का क्या कारण है? तो एक तो यहाँ पर सस्ती विद्युत, हाड़ौती के पठार, सस्ती विद्युत कहाँ से आ गई? भाखड़ा नांगल डैम से जो जल परियोजनाएं हैं उसकी वजह से पानी की उपलब्धता बहुत आसान हो गई, और जो आपकी दूसरा है सस्ती विद्युत काफ़ी हद तक डेवलप हो गई है, तो इस वजह से यहाँ पर उद्योग पनपने में मदद मिलती है। दूसरा हाड़ौती का जो पठारी क्षेत्र है वहाँ पर कपास की भी उपलब्धता होती है। सिंचित घग्गर का जो क्षेत्र है, मैदानी घग्गरी का मैदानी क्षेत्र है, वहाँ पे कपास उत्पादन के कारण तो कपास की उत्पादनता है, यहाँ पे उत्पादन है। दूसरा सस्ती विद्युत है, श्रमिक भी यहाँ काफी हद तक सस्ते मिल जाते हैं। तो ये मूल कारण है जो राजस्थान में सूती वस्त्र उद्योग के विकसित होने का कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में मुख्यतः किन जिलों में सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ है? राजस्थान में मुख्यतः किन जिलों में हुआ है? तो आपका भीलवाड़ा, उदयपुर, कोटा, गंगानगर और पाली, ये वो मूल जिले हैं जहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किन राज्यों में पूर्णतः आयातित कपास से सूती वस्त्रों का निर्माण किया जाता है? पूर्णतः आयातित का मतलब जहां से मतलब उनके वहां पर प्रोडक्शन नहीं होता है उन राज्यों में, उनको अन्य राज्य से उनको आयात करना पड़ता है और उसके द्वारा वो सूती वस्त्रों का निर्माण करते हैं। तो ये कौन से स्टेट्स हैं? आपका उत्तर प्रदेश, जिसमें कानपुर, मुरादाबाद, हाथरस, वाराणसी में, उसी तरह पंजाब है, अमृतसर, लुधियाना, फगवाड़ा में, उसी तरह कर्नाटक, बेल्लारी, मैसूर, बेंगलोर, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरल, बिहार जैसे बहुत से ऐसे राज्य हैं जिसमें मुख्य तौर पे आयातित कपास से सूती वस्त्रों का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में वर्तमान में सूती वस्त्र का उत्पादन कितना होता है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि देखिए भारत में जब देश आज़ाद हुआ और देश के आज़ाद होने के बाद सबसे ज़्यादा तीव्रता से पनपने वाले उद्योगों में से एक है ये। तो भारत में वर्तमान में सूती वस्त्र उत्पादन कितना होता है? तो पैंसठ सौ करोड़ वर्ग मीटर के अप्रॉक्स सूती वस्त्र का निर्माण किया जाता है, जो कि 1948 में तीन सौ इक्यावन करोड़ वर्ग मीटर के लगभग था। तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भारत देश की आज़ादी से यहाँ पर कितनी तीव्रता से इसका विकास हुआ है। तो बच्चों, इसी के साथ आपका इस पार्ट को करता हूँ मैं समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट बार में सीमेंट उद्योग और कागज उद्योग के बारे में हम बात करेंगे उसमें। तब तो तब तक के लिए थैंक यू.